तो गाइज़ अगर आपके मोबाइल में कुछ वीडियोज़ हैं या आप कोई भी वीडियो ब्राउज़ कर रहे हैं या कोई क्रिकेट मैच आप देखना चाहते हैं, अगर वो आप अपने मोबाइल पर ना देख के आप अपने एलईडी टीवी पर देखना चाहते हैं तो आपने एक नाम screencast या मिरर स्क्रीन का नाम ज़रूर सुना होगा। आज की वीडियो उसी पे रहने वाले हैं कि क्या प्रोसीजर फॉलो करके आप अपनी वीडियोज़ एलईडी टीवी पर देख सकते हैं। तो अगर आपने मेरा चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe AMJ4YOU। और चलिए आज हम शुरू करते हैं अपना वीडियो।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी अपने फ़ोन से मिरर करना है, जो भी आप मूवीज़ या वीडियोज़ कुछ भी आप देख रहे हैं, अगर आप उनको एलईडी टीवी पर देखना चाहते हैं तो वो आप मिरर कर सकते हैं। हम स्टेप बाय स्टेप दोनों स्टेप देखेंगे कि आप कैसे कैसे मिरर कर सकते हो, Chromecast कर सकते हो। तो सबसे पहला जो स्टेप है वो रहने वाला है, आप लोगों को अपने जो मोबाइल डिवाइस का और एलईडी टीवी का जो नेटवर्क है वो सेम वाईफाई से कनेक्ट करना है। तो जैसे मैं अभी अपना मोबाइल है उसको वाईफाई से कनेक्ट कर रहा हूँ। ये आप लोगों को याद रखना है कि दोनों डिवाइस का सेम नेटवर्क रहना चाहिए, सेम वाईफाई से कनेक्ट। यहाँ पे मेरा जो मोबाइल डिवाइस का नेटवर्क है वो मैंने सर्चिंग वाईफाई से कनेक्ट कर लिया है। इसके बाद जब हम कनेक्ट करेंगे तो वो हम अपने एलईडी टीवी को एक बार कनेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद गाइज हमें करना क्या है, हमें अपना जो एलईडी टीवी है जिस पे आप अपना जो फ़ोन की वीडियोज़ है वो व्यू करना चाहते हो उसको भी सेम नेटवर्क से कनेक्ट कर लेता है। तो मैं एक बार एलईडी टीवी को कनेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि जो मेरा एलईडी टीवी का कनेक्शन है वो भी सर्चिंग नेटवर्क से कनेक्ट है और जो मेरा मोबाइल है वो भी मैंने सर्चिंग नेटवर्क से कनेक्ट कर लिया है। इसके बाद आता है नंबर टू स्टेप, वो मैं आप लोगों को बताता हूँ।
तो गाइज अब अपना एलईडी प्लस मोबाइल फ़ोन दोनों सेम नेटवर्क से कनेक्ट हो गए हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप लोगों को करना क्या है। यहाँ पे आपको मेरा मोबाइल दिख रहा होगा, तो आप लोगों को करना क्या है, सिंपल स्क्रॉल डाउन करके अपने फ़ोन में, और यहाँ पे आप लोगों को ऑप्शन मिल जाता है screencast का, ये आप लोगों को ऑन कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप लोगों को आपके जो मोबाइल फ़ोन है उसमें जो आपका एलईडी टीवी है उसका नाम आ जाएगा। यहाँ पे नोकिया सॉफ्टवेयर टीवी आप लोगों को दिख रहा होगा, ये आप लोगों को सिंपल इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे स्टार्ट नाउ आ जाएगा। जैसे ही आप इस पे स्टार्ट नाउ पे क्लिक करोगे आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि आपके जो टीवी स्क्रीन है उस पर आप लोगों का मोबाइल फ़ोन ओपन हो चुका है। दैट मीन्स जैसे ही आपका टीवी कनेक्ट होगा, मोबाइल कनेक्ट होगा, आपका screencast स्टार्ट हो जाएगा। अब आप जो भी अपने फ़ोन में ओपन करोगे वो सिंपली आपको आपके टीवी पर नज़र आएगा। तो यहाँ से आप जो भी वीडियो प्ले करोगे वो वीडियो प्ले हो जाएगी, जो भी आप लोगों को प्ले करना है वो आप लोगों को मिल जाएगा। लेकिन इसमें गाइज प्रॉब्लम क्या है, इसमें आपका एक तो लैगिंग इशू रहता है, प्लस जो इसमें एक बफरिंग इशू है वो, और जो सेकंड चीज़ है वीडियो की क्वालिटी, ये इसमें आप लोगों को इशू देखने को मिलता है। तो मैं एक और ऑप्शन आप लोगों को बताता हूँ जिसका यूज़ करके आप कर सकते हो।
एंड सेकंड तरीके में दोस्तों आप लोगों को करना क्या है, आपको सिंपल जो भी आप वीडियोस या ब्राउज़ कर रहे हो या YouTube देख रहे हो, आपको सिंपल करना क्या है। फॉर एग्जांपल हम YouTube लेते हैं, अगर आपको YouTube पे जाना है तो आप लोगों को कोई भी वीडियो कनेक्ट करने से पहले आप लोगों को या तो YouTube के सामने ये Chromecast का ऑप्शन नज़र आ जाएगा, इस पर सिंपल क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आप लोगों को आपके टीवी का नाम नज़र आ जाएगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे आप लोगों को सामने दिखा रहा होगा कि आपके टीवी पर कंप्लीट YouTube ओपन हो चुका है। अब या चाहो तो आप इसको रिमोट से कर सकते हो, मैं आप लोगों को एक बार रिमोट से दिखा देता हूँ कि आप ये रिमोट से भी कंट्रोल हो रहा है। और अगर आप चाहते हो कि आप अपने मोबाइल से कंट्रोल करें तो आप अपने मोबाइल से भी कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ से आप लोगों को सिंपल करना क्या है, जो भी वीडियो आप लोगों को प्ले करनी है, फॉर फॉर एग्जांपल मैं एक सिंपल वीडियो लेता हूँ, प्ले, जैसे आप प्ले करोगे आपके एलईडी टीवी पर ये प्ले होना स्टार्ट हो जाएगी। इसमें आप लोगों को ये मिलेगा कि एक तो कंप्लीट स्क्रीन पे आप इसको प्ले कर सकते हो, जबकि जो फर्स्ट ऑप्शन था उसमें आपका एक मोबाइल व्यू जितना ही आपको नज़र आ रहा था, लेकिन सेकंड ऑप्शन में आप लोगों को कंप्लीट व्यू नज़र आ रहा है। जो भी आप क्वालिटी चाहते हो आप रिमोट से एलईडी टीवी में कर सकते हो। तो यहाँ पे ये ऑप्शन, दो ऑप्शन थे, मैंने दोनों ऑप्शन आप लोगों को बता दिए हैं कि आप लोग कैसे कैसे यूज करके आप लोग यहाँ से क्वालिटी भी सिलेक्ट कर सकते हो। आप चाहो तो यहाँ से नेक्स्ट और जो भी आप लोग चीज़ प्ले करना चाहते हो वो टीवी से ही कंट्रोल कर सकते हो। तो ये ऑप्शन ज़्यादा बेटर है, इसमें आप लोगों को 100% क्वालिटी भी मिलती है, नो लैगिंग्स मिल, कुछ लैगिंग भी नहीं मिलता। प्लस आप अपने मोबाइल को एक बार कनेक्ट जब कर देते हो तो इसके बाद आप जो भी चीज़ चाहो, आप लोगों को यहाँ पे नज़र भी आ रहा होगा कि आप कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ भी आप यूज कर सकते हो, जबकि आपका जो क्रोमकास्ट मिरर स्क्रीन है वो आप लोगों की एलईडी पर प्ले होती रहेगी। तो ये सेकंड ऑप्शन ज़्यादा बेटर रहने वाला है। और मैच, वीडियोज़ या ब्राउजिंग व्हाटएवर आप जो भी यूज करना चाहते हो, सिंपली आपको क्रोमकास्ट प्ले करने के बाद आपको ऑप्शन नज़र आएगा कि आप इसको क्रोमकास्ट करो। तो ये दो ऑप्शन थे, आप ऐसे करके अपने जो मोबाइल की वीडियोज़ है वो एलईडी पर प्ले कर सकते हो। अगर दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर बनता है और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि जो हमारी ऑडियंस है वो बढ़े, प्लस जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूलें ताकि जो भी हमारी नई वीडियोज़ आए आप लोगों तक पहुँच पाए।